हेलो एब्रिवान वेल्कम तु कॉमर्स लेक्चर्स है अम नहीं हाज हम करेंगे अपना टॉपिक क्लास 11 अंट्रफरनॉर्शिप का रोल अफ ए बिसनेस ए कॉमर्स इं टुड़ेज मार्केट यानि आजकल की मार्केट के लिए ए बिसनेस क्या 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 कर रही है वो सभी इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं यह नोट्स चाहिए हैं डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा वहां से आप नोट्स राउन्डोड कर सकते हैं तो सबसे पहला पाइंट देखो क्या है क्या कर रहा है क्या क्या मतलब है इसका ए बिसनस अलाउस क्विक रिस्पॉंस टू कोरी जंडाउट सफ केस्टमर्स यह निए अगर आप इमिस्टमर्स कर रहे हैं और आपके क्विश्टमर्स की कोई कोरी है उनको कोई कोई दूट रही दुख परिशानी है तो आप ऊपक्रिसपॉंस तुरंत रुप्लाई दे सक से तुरंत सॉल्व कर रहे हैं उसको बारवर आपके ओफिस के चकर नहीं काटने पड़ रहे हैं आगे देखते हैं नेक्ट पॉइंट अपडेट इन्फॉर्मेशन यह पॉइंट क्या कह रहे हैं अ कंपनी वेबसाइट विच कन बी एक्सेस्ट फॉम एनिवर इन दे वर्ल प्रोवाइट लेटस इन फॉर्मेशन ते कस्टुमर जस्ट अड़ क्लिक ओफ ते माउस सबको पता है हरे कंपनी के अपनी वेबसाइट या फेसबुक पेज़ेज या शोशल मीडिया पे कांट वगरा होते ही हैं हरे कंपनी के और उन्हें हम कहीं से भी एक्सेस कर सकते हैं दुनिया में वर्ल्ड में कहीं पे भी किसी भी कंटरी में बैठे हो चाहे इंडिय में हो चाहे कैनेडा में हो चाहे यूएसे में हो या सकते हैं और आपको कोई भी latest information चाहिए तो सरफ आपको किक करना है लैप्टॉप कोला उस company के website पे गए बस माउस से click किया और सारी information आपके हाथ में चाहे कोई information हो चाहे प्राइस का product जानना हो या कोई discount चल रहा है उस company का या कुसकी quality कैसी है उसमें क्या features है product में सारी information आपको सिरफ एक click करने से आपके पास आ जाएगी इसके लिए आपको कहीं नहीं जाना है किसी भी company में पर्सनली जाके नहीं पूछना है next extending markets अब बढ़ रही है इसकी वज़े से because of e-business markets have become global जब से हमने e-business electronic business start किया markets global हो गई है इसका क्या मतलब है कि अब हम global level पे international level पे हर एक country में अपने product बेच सकते हैं now goods can available in those areas where there are no physical markets present like rural areas so अगर हम चाते हैं अपने goods को बेचना ऐसे areas में जहां कोई physical market ही नहीं है physical market या नहीं कोई दुकान वकान ही नहीं है सबी कोई गाउं है suppose जहां पे कोई mall वगेरा नहीं है कोई branded showroom नहीं है और वहां भी अब समान बेचना चाहते हो तो कैसे बेचोगे दुकान खोलने की जुरत ही नहीं है online customers को track करना है customers ने online खरीदने और आपने delivery कर देनी है product की बात खतम चलो अब next point करते हैं देखो next point क्या है shortening of distribution channels यानि आप distribution channels काफी short कम होते जा रहे हैं distribution channels क्या होते हैं बीच के जो middlemen होते हैं जैसे wholesalers, retailers अभी इनकी जुरत नहीं है अपने को because of e-business producers have started having direct contact with customers which results in reduction of middlemen in related cost so जब से e-business आया है जो producers हैं जो manufacturers है वो directly consumers से ही deal करते हैं और इसकी वज़े से middlemen का reduction यानि middlemen की जुरत नहीं पड़ती है अब जैसे कि कोई particular brand है ठीक है और मेरे को उसके product चाहिए जैसे कि आज कल बहुत famous चल रहा है तो हमें personally क्या करना है उनकी company में जाने की जुरत नहीं है या फिर उस company को हमारे पास किसी को भेजने की जुरत नहीं है मैं डिरेक्ट उनकी website पर जाऊंगी वहां से अपने लिए जो भी मुझे cream cream powder powder खरीदने है वो खरीद लोंगी और वो लोग मुझे online भिजवा देंगे बात कतम बीच में किसी wholesale और retailer की जुरत ही नहीं है चलो आगे बढ़ते हैं saving of time and cost इससे हमारा समय भी बसता है और पैसे भी कम खर्च होते हैं कैसे consumers now do not have to physically visit the market to purchase goods अब consumers को physically यानी personally खुद चल कर नहीं जाना है market अगर मुझे कोई goods खरीदने हैं तो मुझे मार्किट नहीं जाना है कि मैं train पकड़ू मैं बस पकड़ू मैं बाइक निकालो स्कूटी निकालो नहीं बिल्कुल नहीं they can now purchase goods online and save time cost energy अब मैं वो goods खरीदने हैं तो मैं इसे online खरीद लूँगी मैं flipkart यूज कर लूँगी मैं amazon यूज कर लूँगी इससे मेरा time बढ़ जाएगा क्योंकि जहां एक दो घंटे travel करना पड़ेगा मुझे मार्किट में वो traveling time बढ़ जाएगा मेरी cost बढ़ जाएगी भाई 10-5 रुपे कुछ किराया लगाऊंगी वो भी बढ़ जाएगा मेरी energy save होगी इतनी ठक हार के जाऊंगी ठक हार के आऊंगी इस्टे बढ़िया phone खोला shopping मेरी बात खतम चलो आगे बढ़ते हैं less risk in payment payment में कोई risk नहीं है या पर बही जैसे की offline business हो में क्या है अगर आप payment कर रही है तो internet पर कर रहे है online कर रहे है debit card से करो credit card से करो इससे जो रिस्क है कि आपके पस पैसा आ रहा है वो कम हो जाएगा क्योंकि सामने वाले ने मेरे bank account में डिरेक्ट मुझे पैसा भिजवाया और मैंने फोन पर message पढ़ लिया कि मेरे पास जो है 100 रपे 500 रपे जो भी है मेरे account में आ गए है वो पैसा आप मेरा है इसमें कोई tension नहीं है कि नोट खराब है या नकली है कोई tension नहीं तो यह रिस्क यहां बच जाता है अगर आप नए product market में लेकर आ रहे है तो online अगर उसे लेकर आएंगे तो बहुत जादा ही आपको असान होते हैं चैक कोई भी company हो अगर वो चाती है नया product launch करें अपना तो यह business के तुरू अराम से लेकर आती है आपको बस company के अपनी website online बनानी है उसे promote करना है website को और लोगों तक यह बात पचानी है मेरा यह product आया है इसे खरीदो और लोग इसे online खरीदना शुरू कर देंगे उसके लिए बहुत बड़ी factory वेक्टरी है सब building खरीदने की दुकाने शोरूम खरीदने की जुरूत ही नहीं है mails, catalogs, photographs, etc. can help customers to understand product better आप अपने customers को क्या करो mails भेजो, catalogs भेजो, photos भेजो product की ताकि वो आपके product को देख सके अच्छे से समझ पाए लास्ट पॉइंट है lower personal cost इसमें personal cost काफी कम लगती है personal का मतलब है है आप जो employees को जो hire करते हैं उनको salary देते हैं तो वो cost नहीं है इसमे any business less number of personals are required because a single computer is good enough to do the job of many employees अगर आप e-business कर रहे हैं, online कर रहे हैं business तो आपको कम personal की जुरत पड़ेगी कम employees के जुरत पड़ेगी आपको एक single computer ही काफी है कि वह बहुत सारे employees का काम अकेले कर लेता है quickly और बहुत जल्दी भी कर लेता है correctly और बिल्कुल सही करता है अब कैसे कम employees करत पड़ेगी, suppose आपने एक showroom घुला आपको उसमें एक guard की जुरत पड़ेगी एक cash counter पे इनसान चाहिए होगा कुछ salesman चाहिए एक सफाई वाला चाहिए होगा लेकिन online अगर आप business कर रहे हैं computer के तरूब आपको गाड की जुरत नहीं फोन में कोई घुसनी रहा salesman की जुरत नहीं सिरफ photo डालनी है अपने आप लोग आएंगे photos देखेंगे बात खतम ठीक है cash counter के लिए कोई आदमी की जुरत नहीं क्योंकि सबने online payment करनी है डिरेक्ट आपके bank में payment जानी है कोई tension नहीं तो कम employees की जुरत पड़ेगी तो कम पैसे खर्च होंगे इससे आपकी जो है cost काफी कम लगेगी सरी video खतम